हाय एवरीवन, eid में सिर्फ कुछ ही दिन रह गए हैं तो ख़ुद को पैम्पर्ड करना तो बनता है। एक सिंपल सी रूटीन शेयर करूंगी कैसे आप घर पे बिना कुछ खर्च किए, बिना सैलून जाए सारे स्टेप्स फॉलो कर सकते हो और इसके बाद आप चांद से भी ज़्यादा प्यारे लगोगे। कुछ DIY glow face mask बनाना बताऊंगी और आप घर पे अपने बॉडी और facial hair किस तरह से रिमूव कर सकते हो और बहुत सारी टिप्स शेयर करूंगी। So let's begin. So first step hair care. आप मास्क या ऑयल कुछ भी यूज़ कर लो। वैसे मैं सजेस्ट करूँगी ऑयलिंग करो, अच्छे से मसाज करो। बाल हेल्दी होंगे तो आपकी eid हेयर स्टाइलिंग और भी अच्छे से होगी। मैं यूज़ करूँगी ये रोज़मेरी हेयर ऑयल। इससे आपका हेयर फॉल बहुत कम होता है, एक्सट्रीम हेयर ग्रोथ मिलती है और इसके अंदर ना नेचुरल रोज़मेरी है तो बहुत अच्छे से काम करता है। वैसे आप चाहो तो कोई भी ऑयल यूज़ कर सकते हो, आलमंड ऑयल, कोकोनट ऑयल। अच्छा, अब यहाँ पर मैंने बालों को पार्टीशन में किया है ताकि ऑयल अच्छे से अप्लाई हो जाए। वैसे ऑयल अप्लाई करने का बेस्ट तरीका होता है कि पहले आप स्कैल्प में अप्लाई करो, वो अब्जॉर्ब हो जाए, फिर उसके बाद लेंथ की तरफ आओ। ऐसे आपकी ऑयल क्वांटिटी भी कम यूज़ होगी, ज़्यादा वो स्कैल्प ऑयली और इतना चिपचिप भी नहीं लगेगा और ये ज़्यादा अच्छे से एब्जॉर्ब भी होता है। अब मैं करूँगी फाइव टू टेन मिनट्स के लिए मसाज Scalp Massager के साथ और ये एक बेस्ट चीज़ है जो आज तक मैंने परचेज़ की है। इसके ब्रिसल सिलिकॉन के होते हैं तो काफ़ी सॉफ्ट और जेंटल रहता है स्कैल्प पर। वैसे तो आप अपने हाथों से भी मसाज कर सकते हो, बट इसकी एक अलग ही फील है और काफ़ी अच्छे से ये ऑयल को अब्जॉर्ब करता है। दो तीन घंटे मैं ऑयल रखूँगी और उसके बाद मैं हेयर वॉश कर लूँगी। मैंने ना काफ़ी टाइम से एक Sulphate Free Shampoo पे स्विच किया है, जिसके जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो ज़्यादा जेंटल होते हैं और आपके बालों को ड्राई नहीं करते। आपको जिस भी कंपनी का जहाँ से एक अच्छा Sulphate Free Shampoo मिले उस पर स्विच कर लो, नहीं तो लोकल शैम्पू आपके बालों को बहुत डैमेज कर देते हैं। बस अब हमारा लास्ट स्टेप, एक हेयर सीरम। ये बहुत ज़रूरी है वरना बाल ना बहुत ड्राई लगते हैं और काफ़ी फ्रीजी लगते हैं। मैं घर पे ही बनाती हूँ उसको, वरना काफ़ी जो बाहर से मिलते हैं मैं कोशिश करती हूँ कि उसको अवॉइड करूँ क्योंकि उसमें काफ़ी केमिकल्स होते हैं और काफ़ी लोगों को वो सूट भी नहीं करता। तो चलो मैं बताती हूँ कि इसको बनाना कैसे है। इसके लिए आप पहले ऐड करोगे वाटर, बस थोड़ा सा ही आपने लेना है। साथ में एलोवेरा जेल जो नेचुरल है वो आपने यूज़ नहीं करनी। साथ में एक वन विटामिन ई कैप्सूल। आपने इन दोनों इंग्रेडिएंट्स को इसके साथ मिक्स करना है। अब उतना ही लो वाटर जितना कि आप टू वीक्स के लिए स्टोर कर सको, क्योंकि आपने इसको रेफ्रिजरेटर में रखना होता है। इसके बाद आप इसको यूज़ नहीं कर सकते, आपको एक अलग से नया बनाना है। एंड सी के बाल यहाँ पर कितने मैनेजेबल, डी टैंगल और सॉफ्ट लग रहे हैं। यहाँ पर हमारी एक सिंपल सी हेयर केयर रूटीन हो जाएगी और उसके बाद हम बाकी के सारे स्टेप्स को फॉलो करेंगे। अब बारी है बॉडी केयर की, क्योंकि eid पे सिर्फ आपके बाल या फेस नहीं, पूरी बॉडी अच्छी लगनी चाहिए। सिंपल इसके तीन स्टेप्स हैं। अच्छे से शावर लोगे तो आप बहुत ही फ्रेश फील करोगे। पहला क्लीनिंग, आपने बॉडी को अच्छे से क्लीन करना है। कोई भी जो आपको शावर जेल पसंद हो आप वो यूज़ कर सकते हो। मुझे पर्सनली ये लक्स का ड्रीम डिलाइट बहुत अच्छा लगता है और मैंने कई बार आप लोगों को रिकमेंड किया है। इस तरह के लोफा के साथ आपकी सारी जो फ्लेकीनेस है, सारी डर्ट इम्प्योरिटीज़ वो चली जाएंगी। नेक्स्ट स्टेप बॉडी स्क्रबिंग। आपको बाहर के महंगे स्क्रब की कोई ज़रूरत नहीं है, आप घर पे एक DIY अच्छा बॉडी स्क्रब बना सकते हो।
उसके लिए आपको चाहिए राइस फ्लावर। अच्छा, कोशिश करना कि पाउडर्ड फॉर्म ज़्यादा ना कर देना, मतलब थोड़ा सा ग्रेन रहने देना। सेकंड, ऑरेंज पील पाउडर। वैसे तो ये इजीली मिल जाता है, नहीं हो तो आप सैंडलवुड पाउडर या फिर मुलट्ठी का पाउडर भी यूज़ कर सकते हो। इसके अंदर मैंने वन स्पून वो भी ऐड कर दिया है। एंड लास्ट कोई भी आप अपना शावर जेल इसके अंदर ऐड करो ताकि एक अच्छी सी इसकी कंसिस्टेंसी हो जाए। ये इतना ज़्यादा जेंटल रहता है ना बॉडी पर, सारी जो फ्लेकीनेस है और सारी डेड स्किन वो सब चला जाएगा और बॉडी बहुत ही सॉफ्ट लगेगी। जेंटली आपने इसको फाइव मिनट्स के लिए स्क्रब करना है। एंड लास्ट पे ज़्यादा अच्छा फील करने के लिए मॉइस्चराइज करने के बाद इस तरह का कोई भी आप बॉडी स्प्रे या फिर परफ्यूम यूज़ कर सकते हो। Eid पर सबसे ज़रूरी होता है अपने बॉडी और facial hair को रिमूव करना। आगे वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि प्रॉपर मेथड क्या है razor को यूज़ करने का। वैसे उसके अलावा आप कोई hair removal machine, wax, wax strip कुछ भी यूज़ कर सकते हो। ऑनेस्टली वो काफ़ी पेनफुल और काफ़ी एक्सपेंसिव हो जाता है, इसीलिए मैं कोशिश करती हूँ कि razor ही यूज़ करूँ। फेस के लिए आप कोई Tinkle Razor या ऐसी मशीन यूज़ कर सकते हो। ये टीनेजर्स पर, स्टूडेंट्स पर या जिनकी हेयर ग्रोथ ज़रा कम होती है उन पर तो बहुत अच्छे से काम करता है, काफ़ी पेनलेस रहता है और आप इसको कई बार रीयूज़ कर सकते हो। अदरवाइज़ आप कोई Tinkle Razor भी यूज़ कर सकते हो। अच्छा, काफ़ी लोगों को लगता है कि इसके बाद बाल डार्क या थिक आते हैं, ऐसा कोई इशू नहीं होगा अगर आप सही मेथड यूज़ करो और एक अच्छे क्वालिटी razor में इन्वेस्ट करो। शेविंग से पहले आपने एलोवेरा जेल एक अच्छी अमाउंट में ज़रूर अप्लाई करनी है ताकि razor स्मूथली ग्लाइड करे। अब सही मेथड क्या है, पहले तो आपने अपने razor को टिल्ट करना है, एक 45 डिग्री एंगल पे रखना है। उसके बाद आपने एक ही स्वाइप में इसको रिमूव करना है। ऐसे थोड़ा-थोड़ा फेस को रगड़ के आपने ये यूज़ नहीं करना मेथड, ये गलत मेथड है, इसी वजह से आपको कट लग सकता है, इनग्रोन हेयर का प्रॉब्लम होता है या स्किन इरिटेट कर सकती है क्योंकि आप इतना ज़्यादा स्किन के ऊपर उसको रगड़ रहे हो। तो इस तरह आपने बहुत ही जेंटली पकड़ना है और एक ही स्वाइप में आपने इसको रिमूव करना है। तो बस आपके सामने है कैमरा पर जिस तरह मैं सारा दिखा रही हूँ, आपने वैसे ही सारा मेथड फॉलो करना है। और उसके बाद आपने कोई भी वाइप लेकर, टिश्यू लेकर सारा क्लीन करना है, फेस वॉश करो और कोई मॉइस्चराइज़र अप्लाई कर लो। रिजल्ट्स भी आपके सामने हैं, कोई कट नहीं लगा, कोई स्किन रेड नहीं हुई, इरिटेशन नहीं हुई और इसके बाद आपको इनग्रोन हेयर का भी प्रॉब्लम नहीं होगा। bodyhair की बात करें तो उसके लिए एक अलग से razor आता है इस तरह का, आपने वो यूज़ करना है एक अच्छी क्वालिटी का। एंड कोशिश करना कि आगे उसकी एक स्ट्रिप लगी हो जिससे एक स्लाइमी टेक्सचर निकलेगा तो आपकी बॉडी पर स्मूथली ग्लाइड करेगा। मैं काफ़ी टाइम से अपने हेयर रिमूव नहीं कर रही थी क्योंकि मुझे आप लोगों को दिखाना था कि किस तरह से प्रॉपर मेथड आप यूज़ करोगे। इसके लिए आप कोई शावर जेल या फिर सोप एक अच्छा सा फोम बनाकर यूज़ करोगे ताकि ये स्मूथली ग्लाइड कर सके। अब देखना एक ही स्वाइप में मैं इसको रिमूव करूँगी और सारे बाल वहाँ से निकल जाएंगे। इसको ऊपर एक ही बार बार आपको रगड़ना नहीं पड़ेगा। तो इस तरह आप सारे मेथड को फॉलो करोगे, अपनी पूरी बॉडी के हेयर आप ऐसे रिमूव कर सकते हो। सिंपली आपने इसको रिमूव करना है, वॉश करो और बॉडी को मॉइस्चराइज कर लो। एंड कोई इनग्रोन हेयर का प्रॉब्लम नहीं है, कोई स्किन ख़राब नहीं होगी।
सो एक बेस्ट मेथड रहता है। तो ये जो सारे मिथ है ना, इसमें मत आओ, एक अच्छी क्वालिटी में razor में इन्वेस्ट करो और जैसे मैंने आपको मेथड बताया वो फॉलो करो। अब बारी है manicure pedicure की। जो सारे स्टेप्स मैं हाथ पे फॉलो करूँगी वो आपने पाँव पे भी करने हैं। यहाँ काफ़ी मेस हो जाता, इसीलिए मैंने नहीं किया। इसके लिए हमें चाहिए लूक वार्म वाटर, मतलब नीम गर्म पानी। उसमें आप ऐड करोगे हैंड वॉश या फिर शावर जेल, जो भी आपके पास हो, एक अच्छा सा फोम बनाने के लिए। सहरी अफ्तारी बनाकर इतना काम करके आपके हाथ वैसे ही ख़राब होते हैं और पाँव की स्किन तो वैसे ही हार्ड होती है। इसके बाद टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए रखो, जितनी भी स्किन है वो सॉफ्ट हो जाएगी और सारी डर्ट वगैरह भी चली जाएगी। नेक्स्ट स्टेप है स्क्रब। ये वही स्क्रब है जो हमने बॉडी के लिए बनाया था। आप अपने हाथों और पैरों पर भी इसको अच्छे से स्क्रब करोगे फॉर फाइव मिनट्स, बहुत ही जेंटली। जितनी डेड स्किन और फ्लेकीनेस है वो सब चली जाएगी और आपके हाथ और पाँव इतने सॉफ्ट फील होंगे ना। लास्ट हमारा स्टेप होगा एक ब्राइटनिंग स्किन पॉलिशर। Eid है तो कुछ तो थोड़ा स्पेशल होना चाहिए। वैसे आपके पास कोई भी पॉलिशर हो, कोई भी मास्क हो, आप वो यूज़ कर सकते हो। नहीं है तो इस वीडियो में मैंने एक DIY मास्क बनाना बताया था, बेस्ट काम करता है, आप वो भी यूज़ कर सकते हो। इसको आपने लगा रहने देना है फॉर टेन टू फिफ्टीन मिनट्स और उसके बाद थोड़ा सा मसाज करके तो आप इसको रिमूव कर लेना। मसाज करने से ना आपको ज़्यादा अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे इसके। लास्ट पे आपने अपने हाथों को, पैरों को अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना बिल्कुल नहीं भूलना। आपको इंस्टेंट रिजल्ट दिखेगा, इतने ज़्यादा सॉफ्ट और इतने अच्छे आपके हाथ और पाँव लगेंगे। I know आप लोग कब से इंतज़ार कर रहे हो कि यार स्किन केयर कब आएगी, तो फाइनली उसके बारे में हम बात करते हैं। पहला, आपने अच्छे से अपने फेस वॉश करना है। कोई भी फेस वॉश आप यूज़ कर सकते हो, ये मेटाफिल का जेंटल स्किन क्लेंजर या फिर हिमालय प्योरीफाई नीम फेस वॉश, ये इजीली अवेलेबल होता है, आप ये भी यूज़ कर सकते हो। सेकंड, कोई भी मास्क। Eid तो इसके बिना मुकम्मल ही नहीं हो सकती। एक अच्छा सा ग्लोइंग मास्क बहुत ज़रूरी है। मैं इसको घर पे बनाऊंगी ताकि सारे लोग इजीली इसको बना सकें और ये बेस्ट काम करता है। और क्या ये ग्लो देगा स्किन में, उसके लिए हम यूज़ करेंगे बेसन। ये तो हमारी टैनिंग के लिए, ग्लो के लिए बेस्ट काम करता है। साथ में कर्ड ताकि एक अच्छा सा पेस्ट बन जाए। टर्मरिक, ये तो हम सारे इंडियंस और पाकिस्तानीज़ को पता है कि कितना अच्छा रहता है स्किन के लिए। और लास्ट पे आप कोई सैंडलवुड पाउडर या मुलट्ठी का पाउडर जो भी आपके पास हो आप वो ऐड कर सकते हो। बस सारे इंग्रेडिएंट्स को आपने मिक्स करना है और आपने 15 टू 20 मिनट्स के लिए अपने फेस पर अप्लाई करना है। जितनी डलनेस है वो सब चली जाएगी और इसके बाद आपको क्या ग्लो मिलेगा, आप खुद भी हैरान रह जाओगे। फिर बारी अपने ब्लैक हेड वाइट हेड्स को रिमूव करने के लिए। अच्छा, अगर आपके ज़्यादा ब्लैक हेड्स हों तो आप कोई नो स्ट्रिप भी यूज़ कर सकते हो, अदरवाइज़ मेरे लिए ये पील ऑफ मास्क बेस्ट काम करता है। इस तरह का ना इसका स्टिकी फार्मूला होता है, आपने इसको अप्लाई करना होता है जहाँ पर भी आपके ब्लैक हेड्स वाइट हेड्स हैं। जैसे ये ड्राई हो जाए उसको पील ऑफ करके तो रिमूव कर लो और ये बहुत अच्छे से काम करता है और इसके बाद स्किन काफ़ी सॉफ्ट लगती है। एंड लास्ट पे स्किन को मॉइस्चराइज करना बिल्कुल नहीं भूलना आपने, ताकि स्किन हाइड्रेट रहे।
So yeah that's it for today's video. In tips से आपकी ईद लुक में चार चांद लगने वाले हैं। आई होप आप लोगों के लिए बहुत ही हेल्पफुल रही हो video. So make sure to hit the like button and subscribe my channel. बाकी कुछ टिप्स के लिए मुझे Instagram पर फॉलो कर लो। बाय।